Hello friends, good morning. देखिए, इसके पहले वाले वीडियो में हमने दो चीज़ें पढ़ी थी। एक पढ़ा था हमने पादप हार्मोन्स और फिर पढ़ा था पादप जनन। आज हम पढ़ने वाले हैं पादप आर्थिक महत्व, मतलब कि जो पौधे हैं उनका आर्थिक रूप से क्या महत्व है। तो हमने पादप हार्मोन्स में पढ़ा था कि जिस प्रकार से मनुष्य के शरीर में हार्मोन्स पैदा होते हैं और उनका अपना एक काम होता है, इसी प्रकार से जो पादप है उनमें भी हार्मोन्स होते हैं और वो हार्मोन्स उनकी वृद्धि के लिए, इसके साथ साथ फल पकने के लिए और भी जो उनकी पूरी क्रियाएं होती हैं, शारीरिक क्रियाएं, उनके लिए महत्वपूर्ण होते थे। पादप जनन में हमने दो चीज़ें देखी थी कि जो पौधों में जो जनन होता है वो लैंगिक और अलैंगिक दो तरह से हो सकता है। तो अलैंगिक जनन में हमने देखा था कि जैसे पादप के अगर किसी भी भाग से उसका टुकड़ा लेके अगर हम पूरे पौधे को बना दे रहे हैं तो उसे अलैंगिक जनन कहा जाता था, और बीजों के द्वारा भी जनन होता था जिसे हम लैंगिक जनन कहते थे। अब देखिए, आर्थिक महत्व की अगर हम बात करें तो पादप आर्थिक महत्व तो इनका है ही है और जीवन के लिए भी इनका महत्व है, क्योंकि हमारा जो पूरी खाद्य श्रृंखला चलती है तो खाद्य श्रृंखला में नीचे की कड़ी में फ्रेंड्स पौधे ही होते हैं। अगर ये पौधे ना हो तो इसके ऊपर वाली जो खाद्य श्रृंखलाएं हैं वो एकदम से टूट जाएंगी और पूरा जो जीवन का चक्र है पृथ्वी पर वो क्या होगा कि बिखर जाएगा। तो आर्थिक महत्व है इनका। और यहाँ पर देखिए कुछ प्रजातियों की पहले बात की गई है, तो जैसे कि कंचन एक उन्नत किस्म है, तो कंचन एक प्रजाति है, किस्म है, ये किसकी है? ये है आंवला की। तो आंवला की कंचन एक किस्म है। आंवला विटामिन सी का बहुत अच्छा स्रोत भी है, आप जानते ही हैं। <clears throat> Kashi लालिमा जिस फसल की प्रजाति है वो है भिंडी। तो भिंडी की एक प्रजाति होती है जिसको हम कहते हैं काशी लालिमा, ये भिंडी की एक प्रजाति है। सी ओ ग्यारह अड़तालीस एक महत्वपूर्ण प्रजाति है, तो ये है गन्ना की, है ना। सी ओ ग्यारह अड़तालीस ये गन्ना की क्या है, एक प्रजाति है। आम की नीलम एवं अल्फांसो के मध्य क्रॉस से जिस संकर किस्म के फल का विकास हुआ है उसे हम कहते हैं रत्ना। तो देखिए रत्ना नाम का जो आम है ये कैसे पैदा हुआ है? ये पैदा हुआ है आम की एक किस्म थी नीलम और एक थी अल्फांसो, इन दोनों के बीच में क्रॉस कराया गया है, इससे जो फल पैदा हुआ है वो रत्ना नाम से जाना जा रहा है। किस नाम से? रत्ना नाम की किस्म का फल आम जो है वो पैदा हुआ है। यहाँ पर देखिए हमें सुमेलित करना है, तो एक तरफ फसल है और दूसरी तरफ उसकी प्रजाति दी गई है। तो सरसों की बात करें तो सरसों की प्रजाति है एक क्या, वरुणा। वरुणा जो है ये एक सरसों की प्रजाति है। यहाँ पर अगर सपना की बात करें तो सपना क्या है? मटर है ना। मटर जो है एक सपना नाम की किस्म का होता है। सूर्या, अब देखिए सूर्या जो है ये कई फसलों का है, जैसे कि आम की एक प्रजाति सूर्या है, पपीता की एक प्रजाति सूर्या है और आलू की भी एक प्रजाति सूर्या नाम से आती है। वहीं पर अगर हम बात करें कौशल, तो कौशल जो प्रजाति है ये है मूंगफली की। मूंगफली की कौशल एक प्रजाति है फ्रेंड्स। जो मूंगफली है देखिए ये वसा और प्रोटीन दोनों का काफ़ी अच्छा स्रोत माना जाता है। जैविक रूप से संश्लेषित नैनोकणों का उपयोग एक नई पारिस्थितिकी मित्र तकनीकी है जिसकी कैंसर उपचार में बड़ी संभावनाएं हैं। इस तकनीकी में एक पौधे के निचोड़ का उपयोग किया जाता है, उसका नाम क्या है? <coughs> तो उसका नाम है फ्रेंड्स पार्थीनियम। तो पार्थीनियम नाम का देखिए एक पौधा होता है जिसका जो रस है, इसका जो रस है ये उपयोग में आता है किसकी? कैंसर उपचार में। तो कैंसर उपचार में हम नैनोकण बनाते हैं, तो नैनोकण बनाने के लिए हम जैविक पदार्थ का जो उपयोग करते हैं वो आता है किससे? पार्थीनियम से। तो पार्थीनियम पौधा है, उसका निचोड़ यानी कि उसका जो रस है उसका उपयोग हम कैंसर उपचार के लिए भी करते हैं। लिटमस अम्ल क्षार सूचक प्राप्त होता है, तो ये प्राप्त होता है लाइकेन से। लिटमस क्या है? देखिए लिटमस पेपर होता है एक, जिसका उपयोग हम किसी भी जो भी पदार्थ है उसको वो अम्ल है या क्षार है ये ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं कि इसका उपयोग करते हैं। अब देखिए अम्ल, अगर जैसे एक लिटमस पेपर है हमारे पास और कोई पदार्थ है, अगर इस पदार्थ में लिटमस पेपर डाला गया और यदि वो पदार्थ क्या होता है कि अगर लाल हो जाता है, तो अगर वो लाल हो जाता है तो वहाँ पर कहते हैं कि ये अम्ल है, अगर लाल नीला हो जाता है तो उसको कहते हैं कि ये क्षारीय है। तो इस प्रकार से मतलब लिटमस पेपर क्या है कि एक सूचक है, अम्ल क्षार सूचक है, जिसको बनाया जाता है किससे? एक लाइकेन से। तो लाइकेन से बनाया जाता है लिटमस पेपर को, जो कि अम्ल क्षार, अम्ल क्षार सूचक का काम करता है। Pine, fir, spruce, cedar, larch एवं साइप्रस आदि मशहूर लकड़ी उत्पादक पौधों में से बहुत से भारत के पहाड़ी क्षेत्रों में भी पाए जाते हैं। ये सभी कहलाते हैं, तो ये सभी कहलाते हैं फ्रेंड्स क्या? अनावृत बीजी यानी कि जिम्नोस्पर्म। तो जिम्नोस्पर्म नाम के कई पौधे पाए जाते हैं जो कि लकड़ी के काफ़ी अच्छे स्रोत होते हैं, यानी कि लकड़ी उससे हमें प्राप्त होती है। और लकड़ी का उपयोग आप जानते ही हैं कि हमारे फर्नीचर बनाने में हो, घर बनाने में हो, रेलवे बनाने में हो, इसके साथ बहुत सारे जो काम हैं ये सारे किससे होते हैं? ये होते हैं सब यहाँ पर लकड़ी से। देखिए इसीलिए अब तो लकड़ी की जगह हालांकि हम इस्पात उपयोग कर रहे हैं और बहुत चीज़ें उपयोग कर रहे हैं। आपने शायद कभी एक गाना सुना होगा कि जीते लकड़ी मरते लकड़ी देख तमाशा लकड़ी का। तो वो इसीलिए फ्रेंड्स पहले के जीवन में क्या था कि लकड़ी से ही सारा कुछ चल रहा था।
जंगलों पे पूरी डिपेंडेंसी थी। व्यक्ति देखिए जब आदि मानव था, खाद्य संग्राहक था, तो उस समय भी क्या थे, जंगल ही सहारा थे। तो जंगल की लकड़ी और ये जो लकड़ी पूरी जीवन में उपयोगी आ रही है, इसमें से बहुत ज़्यादा उपयोग जो है, ये उपयोग हम पढ़ भी रहे हैं तो लकड़ी का बहुत ज़्यादा उपयोग है। तो इस प्रकार के देखिए पौधे हैं जैसे कि pine, fir, spruce, cedar, larch, cypress, ये सब पेड़ हैं। इनका ये अनावृत बीजी पेड़ है और इनका जो उपयोग है लकड़ी के लिए किया जाता है। <clears throat> नीम के पेड़ के संदर्भ में यहाँ पर सही कथन कुछ दिए गए हैं। तो देखिए नीम के जो कथन है, सही कथन है, उसमें यह है कि कुछ जाति के कीटों और बरूथियों के प्रचुर भवन को नियंत्रित करने के लिए नीम के तेल का उपयोग कीटनाशक के रूप में किया जा सकता है। और नीम के जो बीज होते हैं उनका हम जैव ईंधन बनाने के लिए भी उपयोग करते हैं। तो देखिए नीम का पेड़ बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि देखिए एक तो ये धूल, जो धूल का जो प्रदूषण होता है उसको भी रोकता है, ऑक्सीजन तो देता ही है। इसके साथ साथ में क्योंकि इसमें एंटी बैक्टीरियल गुण होता है, तो ये जो भी बैक्टीरिया हैं उनको मार सकता है। तो इसके लिए कई प्रकार के जो कुछ प्रकार के कीट हैं और बरूथी हैं उनको क्या कर सकता है कि ये नियंत्रित कर सकता है। इसके साथ इसके जो बीज होते हैं, इनमें जो फल लगता है, फल के अंदर का जो भाग है उसको निकाल के हम जैव ईंधन के रूप में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके साथ साथ में देखिए जो अस्पताल है, तो अस्पतालों में अपमार्जक के निर्माण में भी इनका काम किया जाता है। अपमार्जक देखिए साफ सफाई के लिए और क्लीनिंग के लिए अपमार्जक बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं, तो उसके लिए भी आप नीम का उपयोग हम कर सकते हैं। और नीम का जो तेल है फ्रेंड्स, ये औषधि के रूप में भी उपयोग किया जाता है। तो नीम बहुत ही उपयोगी है और जो गांव वाले क्षेत्र हैं वहाँ पर नीम का उपयोग किया भी काफ़ी जाता है। जैसे कि देखिए वो दतून के रूप में कर लेते हैं। इसके साथ अगर कहीं पर मान लीजिए ऐसी कोई फुंसी हो गई है, वहाँ पर भी रख सकते हैं उसको। और भिन्न भिन्न उपयोग इसका, जब लोगों को खुद डिटॉक्स करना होता है अपने आप को, तो नीम की पत्तियों को क्या करते हैं कि पानी में उबाल के उससे स्नान भी कर लेते हैं। इसके साथ साथ में देखिए गाँव में जब जैविक रूप से हम अनाजों का संरक्षण करना चाहते हैं तब भी नीम का उपयोग बहुत बड़ी मात्रा में किसान करते हैं। तो नीम का उपयोग ये भी है और नीम का भी उपयोग हमने देखा अस्पतालों में है, तो नीम काफ़ी उपयोगी पेड़ है। निम्नलिखित कथनों पर देखिए विचार कीजिए और फिर यहाँ पर हमें बताना है कि कौन इनमें से कथन जो है वो सही है। तो इससे पहला कथन देखिए दिया गया है इसमें कि मोरिंगा यानी कि सहजन वृक्ष एक फलीदार सदापर्णी वृक्ष है। तो देखिए जो मोरिंगा है ना फ्रेंड्स, ये एक पौधा है जिसको हम सहजन भी कहते हैं। हो सकता है आप लोगों ने इसकी सब्जी खाई हो। तो ये देखिए जो सहजन है यानी मोरिंगा है, ये फलीदार सदापर्णी पौधा नहीं है, मतलब ये सदाबहार पौधा नहीं है, क्योंकि इसकी जो पत्तियां हैं वो झड़ जाती हैं, तो ये पतझड़ टाइप का पौधा है। तो ये कथन पहला यहाँ पर देखिए गलत हो जाता है। और मोरिंगा स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब उपयोगी हो सकता है, क्योंकि इसमें फाइबर हैं और भी बहुत सारे न्यूट्रिशंस काफ़ी बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं, तो लोग इनका उपयोग सब्जी के लिए बहुत ज़्यादा करते हैं फ्रेंड्स। दूसरा इसमें दिया गया है इमली का पेड़ दक्षिण एशिया का स्थानिक है। तो इमली का पेड़ जो है फ्रेंड्स ये दक्षिण एशिया का स्थानिक नहीं है, तो यहाँ पर ये दोनों क्या है कि यहाँ पर गलत होते हैं। तीसरा देखिए यहाँ पर दिया गया है भारत में अधिकांश इमली लघु वनोत्पाद के रूप में संग्रहित की जाती है। तो यहाँ पर ये सही है, क्योंकि देखिए भारत में जो इमली के पेड़ हैं वो क्या है कि जो लोग उनको इकट्ठा करते हैं, तो ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी बल्क मात्रा में उनका ट्रेडिंग हो रहा है, ऐसा हो रहा है, नहीं, वो क्या है कि सूक्ष्म लघु उत्पाद है एक प्रकार से। तो लघु उत्पाद के रूप में, लघु वनोत्पाद के रूप में लोग इनको क्या करते हैं, संग्रहित करते हैं। इसका उपयोग फिर आगे चटनी बनाने में है, या फिर सब्जियों में डालने में है, या फिर अन्य तरह की खटाई बनाने में इनका उपयोग किया जाता है। तो तीसरा यहाँ पर सही है। अगला देखिए दिया है कथन कि भारत इमली और मोरिंगा के बीज का निर्यात करता है। तो भारत क्या है कि ये फ्रेंड्स दोनों के बीजों का निर्यात करता है। <clears throat> और इसके साथ साथ में देखिए इसमें अगला पॉइंट दिया गया है कि मोरिंगा और इमली के बीजों का उपयोग जैव ईंधन के उत्पादन में किया जा सकता है। तो ये बात भी सही है कि मोरिंगा और जो इमली के बीज हैं इनका उपयोग कर सकते हैं हम किसमें, जैव ईंधन को बनाने में। तो यहाँ पर तीन चार पाँच ये कथन यहाँ पर सही थे। फलीदार पौधों अरहर, मटर, चना और करंज में से पेट्रो पौधा कौन सा है, मतलब कि पेट्रोलियम वाला पौधा कौन सा है, तो ये करंज। तो हम क्या कर सकते हैं कि जैविक रूप से भी पेट्रोलियम पेट्रो उत्पाद कर सकते हैं, तो इसके लिए हम उपयोग करते हैं यहाँ पर करंज का। और करंज कैसा एक फलीदार पौधा होता है। बाकी यहाँ पर देखिए दिया था अरहर, मटर, चना, ये कैसे दलहनी फसल है। वह पौधे जिन्हें सामान्य तौर पर पेट्रोक्रॉप्स के रूप में जाना जाता है तो वह धनी होते हैं हाइड्रोकार्बन्स और लिपिड के। तो जिन पदा जिन पौधों में हाइड्रोकार्बन्स और लिपिड ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है उनका उपयोग हम पेट्रोक्रॉप्स यानी पेट्रोलियम क्रॉप्स के रूप में कर सकते हैं या करते हैं। देश का पहला बायोडीजल संयंत्र लगाया गया था, तो ये लगाया गया था काकीनाडा में। अब देखिए यहाँ पर पौधों का उपयोग देखिए कितना हो रहा है। देखिए लकड़ी के रूप में भी, खाद्य पदार्थ के रूप में भी, पेट्रोलियम के रूप में भी, इसके साथ में कीटनाशक और मतलब कि हमारे अपमार्जक के रूप में भी, सैनिटाइज करने के लिए भी। तो पौधों का कितना ज़्यादा उपयोग हम देख रहे हैं यहाँ। बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का उपयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है रतनजोत। तो रतनजोत जो है इसका उपयोग हम बायोडीजल बनाने में करते हैं। तो बायोडीजल का पौधा है रतनजोत या फिर जट्रोफा, ये क्या है कि बायोडीजल का पौधा है। यहाँ पर देखिए कथन और कारण दिए गए हैं। कथन में दिया गया है कसकुटा अमरबेल परजीवी आवृत बीजी का एक उदाहरण है और कारण यहाँ पर दिया है कि यह पोषी पौधों की पत्तियों से अपना पोषण प्राप्त करता है। तो यहाँ पर देखिए क्या है कि कथन सही है और कारण यहाँ पर गलत है। क्यों? <clears throat> अब देखिए ये जो कसकुटा या फिर अमरबेल होती है ये पीली पीली बहुत ही पतली सी होती है और ये क्या होता है कि जैसे कोई भी पेड़ है, मान लीजिए ये पेड़ है एक, तो इस पेड़ में अगर इसको डाल दिया जाए तो ये पेड़ में फैलने लगती है और फैल के क्या करती है कि पेड़ की जो शाखाएं होती हैं, जो तना होती हैं, उनमें से ये जो ये अमरबेल होती है अपने चूसक उन्हीं में धंसा देती है और वो रस जो है पेड़ का वो लेती रहती है और अपना विस्तार करती रहती है। अगर थोड़ी से भी कसकुटा या अमरबेल डाल दिया जाए किसी भी पेड़ में तो वो धीरे धीरे पूरे पेड़ में फैल जाती है और उस पेड़ को अंततः फ्रेंड्स मृत प्राय कर देती है। तो इसलिए ये जो अमरबेल है ये एक परजीवी है और ये पत्तियों से नहीं बल्कि उसके तने से क्या करता है कि पोषण प्राप्त करता है पौधे के। तो इसीलिए यहाँ पर कारण जो था वो गलत था। ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों के संदर्भ में एक व्यवहार जैव ईंधन एथेनॉल प्राप्त किया जा सकता है। तो देखिए एथेनॉल प्राप्त करने के लिए हमारे पास गन्ना जो है काफ़ी बड़ा स्रोत है, क्योंकि गन्ना में क्या होता है, गन्ने का जो रस है, तो गन्ने का रस है एल्कोहल के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी किया जा सकता है। इसलिए एथेनॉल का उपयोग, एथेनॉल बनाने के लिए गन्ने के रस का उपयोग खूब कर सकते हैं। ताड़ तेल यानी पाम ऑयल के संदर्भ में यहाँ पर कथन दिए गए हैं और इन पे हमें विचार करना है, फिर बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। तो पहला देखिए दिया गया है <clears throat> ताड़ तेल वृक्ष दक्षिण पूर्व एशिया में प्राकृतिक रूप में पाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए ताड़ तेल वृक्ष जो दक्षिण पूर्व एशिया में नहीं पाया जाता है, तो इस प्रकार से प्राकृतिक रूप से नहीं पाया जाता है, लगाना पड़ता है वहाँ पर पेड़, इसलिए यह पहला कथन यहाँ पर गलत है। दूसरा है देखिए ताड़ तेल लिपिड लिपस्टिक और इत्र बनाने वाले कुछ उद्योगों के लिए कच्चा माल है। तो ये बात यहाँ पर क्या है कि सही है फ्रेंड्स, मतलब कि जो लिपस्टिक्स जो लगाती हैं लेडीज़, उनके उनको बनाने में और इत्र बनाने में, परफ्यूम बनाने में इसका ताल के ताड़ के तेल का उपयोग किया जाता है। ताड़ तेल का उपयोग जैव डीजल के उत्पादन में किया जा सकता है, तो ये भी बात यहाँ पर सही है। तो दूसरा और तीसरा कथन जो है यहाँ पर ठीक है।
चिलगोजा जिस प्रजाति के बीज से प्राप्त होता है तो वो क्या है? पाइन। तो पाइन जो है फ्रेंड्स, इससे चिलगोजा है ना, चिलगोजा क्या कर सकते हैं हम, प्राप्त कर सकते हैं। कभी-कभी समाचारों में उल्लिखित पुच्छी के संदर्भ में सही कथन क्या है? तो पुच्छी के संदर्भ में देखिए सही कथन ये है कि यह एक कवक है। पुच्छी क्या है? एक कवक है और यह कुछ हिमालयीय वन क्षेत्रों में उगती है। तो ये गुच्छी जो है फ्रेंड्स क्या है? ये गुच्छी एक कवक है और ये हिमालयी क्षेत्र में पैदा होती है। <clears throat> सीरा अति उत्तम कच्चा माल है। ये किसका? पावर एल्कोहल का काफ़ी अच्छा है। तो सीरा जो है हमारा गन्ने से निकलता है। जैसे शीतल पेयों <clears throat> जैसे कोला में पर्याप्त मात्रा होती है। तो शीतल पेय जैसे कि कोला, इसमें पर्याप्त मात्रा में कैफीन पाया जाता है। कैफीन क्षारक उपस्थित रहता है। तो कैफीन जो है वो चाय और कॉफ़ी दोनों में क्या है कि उपस्थित रहता है। चाय की पत्तियों में विद्यमान सर्वाधिक महत्व का उत्तेजक ये कौन होता है? कैफीन होता है फ्रेंड्स। देखिए एक चीज़ जैसे कि हम तंबाकू खाते हैं तो तंबाकू खाने की अगर पहले व्यक्ति खाएगा उसको अच्छी नहीं लगेगी, फिर बार बार खाएगा तो उसकी आदत बन जाएगी। क्यों? क्योंकि उसमें होती है निकोटीन। तो इसी प्रकार से इसमें भी कुछ मादक होते हैं चाय में भी, जिस जो क्या करते हैं कि आदत बना देते हैं। समुद्री घास खरपतवार मुख्य तथा महत्वपूर्ण होती है। तो ये समुद्री घास जो है ये मुख्यतः किसके लिए उपयोगी है? यह है आयोडीन के लिए। तो आयोडीन, जो आयोडीन युक्त नमक खाते हैं हम लोग, इसमें से जो आयोडीन है वो अधिकांशतः समुद्रों से निकाली जाती है और ये समुद्रों में जो शैवाल पाए जाते हैं उन शैवालों में से आयोडीन काफ़ी मात्रा में पाई जाती है। देखिए शैवालों का उपयोग भोजन के लिए भी करते हैं, शैवालों का उपयोग कई तरह की टेबलेट्स बनाने के लिए भी करते हैं और जैव ईंधन के लिए भी करते हैं। तो शैवाल, समुद्री शैवाल काफ़ी ज़्यादा उपयोगी होते हैं। समुद्री शैवाल जो पूरे समुद्र वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं और जो देश इनके आसपास बसे हैं तो वो देश इनका उपयोग काफ़ी अच्छे तरह से करते भी हैं। पादप उत्पाद हैं, तो पादप उत्पाद में देखिए क्या क्या है कि कपूर, कासनी यानी कि चिकोरी और वनीला, ये सारे जो उत्पाद हैं ये किसके हैं? ये पादपों के उत्पाद हैं। कपूर, कासनी, कासनी यानी कि चिकोरी एवं वनीला। केसर मसाला यानी सैफरन स्पाइस बनाने के लिए पौधे के किस भाग का उपयोग करते हैं? तो इसका करते हैं वर्तिकाग्र का। देखिए हमारा जो ये केसर होता है तो केसर पुष्प में जो वर्तिकाग्र वाला क्षेत्र होता है, तो वर्तिकाग्र वाले क्षेत्र को हम क्या करते हैं कि निकालते हैं, जो कि पीला पीला और थोड़ा सा ताम्र रंग का होता है, तो उसका उपयोग हम मसाले के रूप में करते हैं, जो कि केसर कहलाता है। हींग, सुहागा एवं शिलाजीत में से वृक्ष से प्राप्त किया जाता है। तो हींग, सुहागा और शिलाजीत, इनमें से क्या हींग जो है ये वृक्ष से प्राप्त किया जाता है। शिलाजीत तो पत्थरों से प्राप्त कर लेते हैं।
यहाँ पर देखिए उत्पाद और स्रोत दिए हैं, इनको हमें मिलाना है। तो देखिए अफीम, अफीम कैसे होता है, ये निकलता है फल से। हमने इसी अपनी सीरीज में ये भी चर्चा भी की है कि अफीम जो है कैसे बनता है। तो देखिए अफीम का जो पेड़ होता है उसमें जो फल लगते हैं, फल जब अधपका होता है तब उसमें लगा देते हैं चीड़ा, और ये चीड़ा जब लगा देते हैं तो इसका लेटेक्स यानी दूध निकलता है बाहर, और उसी दूध को कलेक्ट करते हैं जो कि अफीम के रूप में होता है। हींग, हींग किससे प्राप्त होता है? ये जड़ एवं राइजोम से हींग प्राप्त किया जाता है। रबर तने से प्राप्त किया जाता है, यानी जो पेड़ होता है रबर का, इसमें से इसके तने में बीच में लगा देते हैं कट, और कट लगा के इसमें से उस इससे निकलता है दूध, तो उसको इकट्ठा कर लेते हैं, और यही जो दूध है फ्रेंड्स, ये क्या होता है कि रबर होता है। कुनैन, कुनैन छाल से प्राप्त करते हैं। तो हमारा जो सिनकोना वृक्ष होता है, सिनकोना वृक्ष की छाल से कुनैन को निकाला जाता है, और मलेरिया के लिए ये काफ़ी प्राचीन रूप, मतलब प्राचीन समय से भी कुनैन का उपयोग मलेरिया ठीक करने के लिए किया जाता रहा है। जब कोरोना का टाइम आया था तब भी कुनैन का उपयोग मतलब किया गया था, इससे औषधियाँ बनाई गई थी। हालांकि अब तो कुनैन के लिए क्या है कि हमने कब रासायनिक रूप से कई तरह के जो टेबलेट्स हैं उनको बना लिया है। हींग प्राप्त होती है तो हींग कैसे? राइजोम यानी रूपांतरित तना के स्राव एवं जड़ों के निष्कर्षण से हींग जो है वो प्राप्त होती है। अफीम जिस श्रेणी की दवा के अंतर्गत आता है वो है अवसादकारी, यानी अवसादकारी जो दवाएं हैं उनका, उनको बनाने के लिए हम अफीम का उपयोग करते हैं। तो अफीम देखिए नशे के लिए भी उपयोग होता है, और जो अफीम है वो औषधि के रूप में भी उपयोग किया जाता है। जैसे यदि किसी व्यक्ति को अवसाद है तो उसके लिए जो दवाइयाँ दी जाती हैं अधिकांशतः वो अफीम से बनी होती हैं, मतलब अफीम उनमें होता है। मुख्य मच्छर विकर्षक क्या है? नीम। तो नीम का अगर धुआं कर दिया जाए तो मच्छर क्या है कि उससे दूर भगेंगे, तो ये मच्छर विकर्षक के रूप में काम करता है। कांग्रेस घास, एलिफेंट घास, लेमन घास और नट घास में से प्राकृतिक मच्छर प्रतिकर्षी तैयार करने में उपयोग होता है लेमन घास। तो लेमन घास का उपयोग भी हम मच्छरों को भगाने के लिए जो प्रोडक्ट बनाते हैं उसमें इसका उपयोग करते हैं। अंगोरा ऊन प्राप्त की जाती है तो ससक यानी खरगोश जो है उससे हम उसके बालों से अंगोरा ऊन प्राप्त करते हैं। किस कुल के पौधे में टापा कपड़ा बनाया जाता है? तो टापा कपड़ा जो बनता है वो होता है मोरेसी। मोरेसी पौधा जो है उससे टापा कपड़ा बनाया जाता है। तुलसी के पौधे का औषधीय महत्व तो उपस्थिति के कारण होता है। तो तुलसी जो है काफ़ी ज़्यादा उपयोगी है। तो वो क्यों उपयोगी है? औषधीय गुण है उसमें, और औषधीय गुण है उसमें फिनाल एवं फ्लेवोनाइड्स के कारण। तो फ्लेवोनाइड्स और फिनाल ये दो चीज़ें उसमें उपस्थित हैं, इसलिए औषधि के रूप में उसका उपयोग किया जाता है। यहाँ पर देखिए हमें फिर से मिलान करना है। ऑक्सीटोसिन ये क्या है फ्रेंड्स? ये है हार्मोन्स, इसको हम पहले भी पढ़ चुके हैं। एस्पार्टेम, एस्पार्टेम क्या है? ये है संश्लेषित मधुरक। संश्लेषित मधुरक मतलब ऐसी मधुर शक्कर, यानी कि जो मिठास ज़्यादा देती है लेकिन उसमें कैलोरीज जो है वो कम होती हैं। तो ये है इस पर इस एस्पार्टेम जो है एक संश्लेषित मधुरक है, संश्लेषित शुगर है जिसका उपयोग लोग करते हैं। जिन लोगों को शुगर होती है उनके लिए ये ज़्यादा उपयोगी हो सकती है, क्योंकि मिठास तो उन्हें बहुत ज़्यादा लगेगी लेकिन उसमें जो शुगर है उसका कंटेंट कम होगा। नियोप्रीन, <clears throat> नियोप्रीन क्या है? एक विशिष्ट रबर है। और रेयान क्या है? रेयान जो है ये एक विनिर्मित फाइबर है। तो विनिर्मित फाइबर एक मतलब रेयान जो है एक विनिर्मित फाइबर का रूप है। तो फ्रेंड्स इसमें इतना ही, अगले वीडियोस में हम पढ़ेंगे देखिए रोग एवं उपचार। तो रोग के जीवाणुओं से, विषाणुओं से किस तरह से कौन से रोग होते हैं और उनके बचाव क्या हैं, ये जो भी कंटेंट रहेगा इसको हम अगले वाले वीडियो में पढ़ते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी ये अच्छी है ही फ्रेंड्स, क्योंकि ये जो प्रीवियस ईयर एग्जाम हुए हैं उनका ही यहाँ पर कलेक्शन दिया गया है। तो ये यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें। Thank you for watching.